बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम डॉक्टर आसिम और आज हम जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है Fenofibrate. ये market में मुख्तलिफ़ ब्रांड्स में अवेलेबल है। एक जो मशहूर ब्रांड है उसका नाम है फिनोगेट। ये 200 mg और 67 mg की टैबलेट में अवेलेबल है और इसकी पैकिंग 10 टैबलेट में मुश्तमिल है और गेट्स फार्मास्यूटिकल इसको मैन्युफैक्चर करती है। आइए देखते हैं कि इसको किन किन मकासद में या किन किन पर्पज़ में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले to reduce low density lipoprotein, इससे मुराद है वो लिपिड्स या वो प्रोटीन जो body के लिए नुकसानदेह है, ये उनके लेवल को कम करती है। सेकेंडली ट्रीटमेंट ऑफ डिसलिपिडीमिया, इससे मुराद है कि लिपिड की मिकदार को जो body में ज़्यादा हो गई है उसको कम करती है। उसके अलावा टू रिड्यूस cholesterol लेवल, अगर body में कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा हो जाए तो उसको कम करने में ये बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके अलावा हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, वो प्रोटीन जो body के लिए नुकसानदेह है उनको भी कम करती है।
इसके अलावा जो डायबिटिक पेशेंट हैं यानी जो शुगर के मरीज़ हैं उनमें बाज़ औक़ात मुख्तलिफ़ तरह की डिज़ीज़ हो जाती हैं, यानी उनका cholesterol लेवल भी ज़्यादा हो जाता है। ये उन पेशेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो ये सब इसके इस्तेमालात हैं। आइए अब इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखते हैं, यानी इसके काम करने का तरीक़ाकार क्या है। Fenofibrate लिपोलिसिस के अमल को इंक्रीज़ कर देता है। इससे मुराद है कि वो लिपिड्स जो body में एक्स्ट्रा हैं ये उसकी ब्रेकडाउन को तेज़ कर देता है और प्लाज्मा के थ्रू उसको body से डिस्चार्ज कर देता है। और एक सबसे इम्पोर्टेंट बात वो ये है कि ये एपोप्रोटीन सी थ्री की प्रोडक्शन को कम कर देता है, जिसकी वजह से जो लिपिड स्टोर होती है body में वो नहीं होती। तो ये इसका मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन है। आइए अब इसकी डोज़ देखते हैं।
मिक्स्ड हाइपर कोलेस्ट्रीमिया या मिक्स्ड डिसलिपिडीमिया, इससे मुराद है कि cholesterol का लेवल ज़्यादा हो या लिपिड का लेवल ज़्यादा हो तो उसमें इसकी डोज़ जो स्टार्टिंग डोज़ है वो 200 mg per day है और इसको पेशेंट की कंडीशन के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा हाइपरट्राइग्लिसीमिया उसके लिए इसकी डोज़ जो इनिशियल डोज़ है वो वो 200 हंड्रेड एम जी है और इसको भी पेशेंट की कंडीशन के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इससे मुराद है कि अगर पेशेंट 200 हंड्रेड एम जी की डोज़ पे प्रॉपर रिस्पॉन्स दे रहा है तो इसकी डोज़ को चेंज मत करें और अगर नहीं दे रहा तो इसकी डोज़ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आइए अब इसके side effects से देखते हैं। जो इसके कॉमन side effects हैं उनमें अबडोमन पेन यानी पेट में दर्द, नाजिया, मतली आना, वॉमिटिंग, डायरिया, हेडेक और मसल पेन, मसल वीकनेस, ये सब इसके कॉमन side effects हैं जो इसको इस्तेमाल करने से किसी भी वक्त हो सकते हैं। अब कॉन्ट्राइंडिकेशंस, किन किन पेशेंट में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। वो पेशेंट जिनमें जिस जिनको इससे एलर्जी हो उनमें इसका इस्तेमाल मत करें। सेकेंडली, रीनल डिसफंक्शन पेशेंट, उनमें इसका इस्तेमाल मत करें। वो पेशेंट जिनको हेपेटिक पेशेंट जिनका जिगर सही तौर पे काम नहीं करता उनमें इसका इस्तेमाल मत करें। और वो माएँ जो बच्चों को दूध पिलाती हैं वो इसका इस्तेमाल मत करें। और अगर इस्तेमाल करना भी है तो हमेशा अपने डॉक्टर के मशवरे से करें। तो ये इसके side effects और कॉन्ट्राइंडिकेशन थे। अब इसकी स्टोरेज कंडीशंस, इसको हमेशा 25 डिग्री सेंटीग्रेड या रूम टेम्परेचर के ऊपर स्टोर करें। सनलाइट और मॉइस्चर से इसको बचाएं और बच्चों की पहुंच से हमेशा दूर रखें। और हमेशा इसको इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, फिर इसका इस्तेमाल करें।